Hello guys, welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो के अंदर हम एक question paper डिस्कस कर रहे हैं। आपका question paper है nursing रिसर्च और स्टैट का, ठीक है। तो तीन घंटे का आपका पेपर होता है और सेवेंटी फाइव नंबर का आपका question paper होता है। तो हम शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, तो रिसर्च और स्टैट का आपको दो अलग अलग शीट दी जाती हैं, ठीक है। सेक्शन ए में रिसर्च पार्ट होता है और सेक्शन बी में आपका स्टैट पार्ट होता है। तो आज की वीडियो शुरू करने से पहले आज का थॉट आप सबके लिए, ऊंचाई पर वही पहुंचते हैं जो बदला नहीं बदलाव लाने की सोच रखते हैं। तो अपनी सोच को थोड़ा बड़ा करिए और बदलाव लाने की सोच रखिए और कभी गिव अप मत करिए। तो शुरू करते हैं question paper को। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपका, explain the significance of nursing research in nursing practice, ठीक है। तो आपको सिग्निफिकेंस बतानी है nursing रिसर्च की, यानी फ़ायदे बताने हैं कि nursing के अंदर nursing रिसर्च को क्यों पढ़ाया जाता है, क्या फ़ायदे हैं इसके। Describe the advantage of qualitative research. अब आपको पता होगा आप रिसर्च दो तरीके से पढ़ते हैं, क्वालिटेटिव एक क्वांटिटेटिव। तो उसमें से आपको क्वालिटेटिव पार्ट पूछ लिया गया है यहाँ पे छः नंबर में, और सिग्निफिकेंस आपसे चार नंबर में पूछ ली गई है। क्वेश्चन नंबर टू के अंदर पूछा है explain the criteria of good research problem statement, ठीक है। गुड रिसर्च प्रॉब्लम का जो क्राइटेरिया है वो आपने बताना है यहाँ पे, ठीक है। चार नंबर में आपसे ये पूछा गया। उसके बाद पूछा है describe the different method used for selecting the sample for research study. अब आपको ये पूछ लिया गया है डिफरेंट डिफरेंट मेथड बताइए जिसकी हेल्प से आप सैंपल को सेलेक्ट करेंगे एक रिसर्च स्टडी के लिए, ठीक है। तो सैम्पलिंग वाली यूनिट से है आपका ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड, इसमें पूछ लिया गया है describe the different tool used for data collection. Data collection के लिए डिफरेंट टूल कौन कौन से यूज होते हैं। Explain the steps you would adopt to establish the validity of a data collection tool. अब आप ये स्टेप्स बताइएगा कि आप किस स्टेप की हेल्प से एस्टेब्लिश करेंगे, यानी ये पता लगाएंगे कि जो हमने डाटा कलेक्शन का टूल सेलेक्ट किया है उसकी वैलिडिटी कितनी है। क्वेश्चन नंबर चार में है write the short note on any six. इनमें से किन्हीं छः पे हमने शॉर्ट नोट लिखना है, ठीक है। पाँच पाँच नंबर के आपके ये। तो हिस्टोरिकल रिसर्च के ऊपर आपसे पूछा है, टाइप ऑफ वेरिएबल्स के बारे में, प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग के बारे में। तो सैम्पलिंग वाला जो चैप्टर है उसमें से आपका फॉर श्योर एक क्वेश्चन जरूर आता है, चाहे वो पंद्रह नंबर के में आए या फिर पाँच नंबर में आए। सैम्पलिंग प्रोबेबिलिटी और नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग में से आपसे जरूर क्वेश्चन पूछा जाता है। उसके बाद है कंटेंट ऑफ रिसर्च प्रपोजल, ठीक है। नेक्स्ट है advantages of survey research, reliability of research tool, assumptions and delimitations. तो ये क्वेश्चन हैं आपके, इनमें से आपने किन्हीं छः को अच्छे से डिस्क्राइब करना है। उसके बाद है सेक्शन बी। सेक्शन बी है हमारा स्टेट का, ठीक है। इसमें आपके question number five, six, seven, eight, nine है, ठीक है। तो अब ये फाइव में से भी आपको कोई ये जितने ऑप्शन दे रखे हैं इनमें से आपने कोई नहीं पांच को डिस्कस करना है, ठीक है। और एक एक नंबर में आपसे पूछा गया है, शॉर्ट में आपने बस इनकी डेफिनेशन तक ही लिखना है। तो एक पूछ लिया आपसे कोरिलेशन क्या होता है, बी में आपसे पूछा है स्कैटर डायग्राम क्या होता है, सी में पूछा है क्वार्टाइल क्या होता है, डी में पूछा है चाई स्क्वायर क्या होता है, ई में स्टैंडर्ड डेविएशन पूछा है और एफ में आपसे मोड की डेफिनेशन पूछी है। तो बहुत ईजी ईजी ये टर्म है आपकी और इनको आपने सिर्फ एक नंबर में ही डिस्कस करना है, ठीक है। उसके बाद आपसे पूछा है पाँच नंबर में पूछा ये आपसे describe the characteristic of normal probability curve, ठीक है। नॉर्मल प्रोबेबिलिटी कर्व की करेक्टरिस्टिक्स आपने बतानी है। क्वेश्चन नंबर सेवन में आपसे एडवांटेजेस पूछी हैं इंटरवल स्केल की, ठीक है। इंटरवल स्केल की आपसे एडवांटेजेस पूछी हैं। क्वेश्चन नंबर आठ है describe the graphical presentation of research data, ठीक है। अब रिसर्च डाटा को आप ग्राफिकली कैसे प्रेजेंट करोगे वो आपने डिस्क्राइब करना है। क्वेश्चन नंबर नौ में आपसे पूछा है differentiate between the percentages and percentile with the help of example, ठीक है। परसेंटेज और परसेंटाइल के बीच में आपने डिफरेंस बताना है, वो भी एग्जाम्पल की हेल्प से। क्वेश्चन नंबर पाँच नंबर में आपसे ये पूछा गया है। उसके बाद ये एक आपसे न्यूमेरिकल पूछा गया है calculate the median and mean for the following data. ये डाटा दे रखा है आपको, इसमें से आपसे पूछा है मीडियन और मीन, तो आपने दोनों का फॉर्मूला लिखना है और मीड मीन और मीडियन आपने निकालना है, ठीक है। तो ये question papers था आपका रिसर्च और स्टैट का। आई होप ये previous year question paper आपको हेल्प करे, आपके आने वाले एग्जाम्स में आपको पता चले कैसे कैसे क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। सो थैंक यू गाइज। अगर फिर भी कोई डाउट बचता है या आप चाहते हो कोई और question papers आपके साथ डिस्कस किया जाए तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। सो थैंक यू गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर नेक्स्ट टॉपिक के साथ।